हेलो फ्रेंड्स अगेन वेल्कुम तो मा यूट्यूब चैनल सिविल एठ होम तो दोस्तों घर पर रहिए और मेरे साथ सिविल इंजिनरिंग पढ़ते रहिए सबसे जाधा इनोवेटिव वे में आप मेरा चैनल टेलीग्राम पर भी जोन कर सकते हैं और मेरा फेस्बूक करेंगे कि इसको अब बढ़ने ब Chelsea कि पूरा आप नहीं बूलेंगे कभी नहीं डूस्तों पहले डिखतें कि他 होती एंञ्वेंग्स में फिर मां आपको समझाता हूं बहुत बहुत ऐसी में हिन्दि में बिल्कुल के क्या होती है toughness दोस्तों देखे पहले इसकी definition जो होती है बुक में यह property होती है यह कहना क्या कहना चाहरा है toughness is the property of a material which enable it to absorb without fracture मतलब यह कहना क्या चाहरा है toughness किसी भी material की वो property होती है जो अपने अंदर जो कोई भी material अपने अंदर energy absorb कर लेता है without fracture मतलब without fracture के जो भी material अपने अंदर energy absorb कर रहा है इसका मतलब यह है कि जो maximum energy कोई भी material अपने अंदर absorb कर रहा है without fracture हो से हम क्या कहते है toughness अब आपको और भी ज़्यादत समझे माझा देगे जब आप यह वाली लाइन पढ़ देंगे पूरा paragraph इसमें क्या कहना चाहरा है कि toughness is the measure in term of energy require per unit of volume of the material to cause rupture under the action of gradual increasing tensile load यह इसमें भी दोस्तों यही कहना चाहरा है लेकिन इसमें और elaborate कर दिया थोड़ा से यह क्या कह रहा है कि toughness को measure करते है energy की form में per unit of material किसी भी material के लिए per unit of volume में measure करते हैं किसमें करते हैं कि जो उसके अंदर अगर हम increase करते जाएं gradually increase करते जाएं टैन साइल लोड़ को तो उसके अंदर एक rupture failure होने लग जाएगा इसी को कहते हैं क्या कहते हैं दोस्तों toughness अब मैं आपको बताने जा रहा हूं उसका stress strain कर्व क्या होता है stress strain अगर आ क्रवまずinstriaan लोगों कोगर इसे तरीके का होता है खेके तो यह कौन से होता ही हमारी fracture लिमिट होती है यहां पर यहां प्रेक्चर ली मिट होती है वहीमें में आपको बता है फ्रेक्चर होने से पहले पहले जो इसकंदर energy absorbed होती है उसे हम तटफनेस कहते हैं मतलब जो भी एक क और वह बनता है किसी का भी किसी भी material कर ले हो चाह defended हो चाहिए वह की किसी का भी stress ब्रिक्रान कर वह जो उसकी फ्रेक्टर पॉइंट को पर रहता है वसे ही हम टेफनेस क्याते हैं यह ब्रिक involves material का है क्योंकि brittle material suddenly break हो जाता है दोस्तों मैंने brittle material की definition आपको दी है ductile material की definition आपको दी है सबका link मैंने नीचे description में दे दिया है आप जरूर देखें दोस्तों और आप मैं उम्मीद करता हूँ कि आज आपका toughness का doubt बिल्कुल clear हुआ होगा जिस भी दोस्त को आपके जाते से जदर नीड़ है इन definition की प्लीज उसके साथ share किजिए और चैनल को subscribe करते जाए दोस्तों thank you for your support and your attention गाइस प्लीज चैनल को subscribe करिए और अपने friends के साथ share करती रहिए आपको कोई भी feedback हो आप मुझे email id पर send कर सकते हैं या फिर आप मुझे comment box में लिख कर बता सकते हैं कि आपको किस definition की requirement है thank you for watching और चैनल को subscribe और share करना बिल्कुल भी न भूले thank you again दोस्तों